नमस्कार दोस्तों, आज का ये प्लान उत्तरमुखी घर के लिए है। कैसे वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग आपको उत्तरमुखी घर बनाना है, पूरे प्लान में आपको डिटेल से बताया जाएगा। प्लाट का जो साइज है वो तीस बाई छत्तीस फीट का है, यानी कि जो प्लाट है वो आगे से यहाँ से रोड जा रही है, मेन रोड, और एक रोड आपके इधर से जा रही है। कॉर्नर का ये प्लॉट रहेगा, इन दोनों तरफ रोड है और इन दोनों तरफ अदर प्रॉपर्टी यानी कि दूसरों के मकान है। प्लाट की जो साइज है देखिए, इस कॉर्नर से यहाँ तक तीस फीट है, पीछे भी इस कॉर्नर से यहाँ तक तीस फीट प्लाट है। लंबाई की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक छत्तीस फीट है और यहाँ से यहाँ तक भी छत्तीस फीट है, तो तीस बाई छत्तीस फीट का प्लाट है। कैसे आपको निर्माण करना है, आपका नॉर्थ और ईस्ट फेसिंग प्लाट हो गया, यानी कि उत्तर और पूर्वमुखी प्लाट हो गया, तो अपन उत्तरमुखी प्लाट की तरह इसको पूरा रेडी करेंगे। कैसे आपको बनाना है देखिए, सबसे पहले देखिए आगे का फ्रंट ये रहेगा, तो घर के अंदर जाने के दो दरवाजे दिए गए हैं। बड़ा दरवाज़ा एक यहाँ से लेकर यहाँ तक लगेगा और छोटा दरवाज़ा यहाँ से लेकर यहाँ तक लगेगा। दोनों दरवाजे वास्तु के अकॉर्डिंग दिए गए हैं। ये दरवाज़ा आपका होगा जो पार्किंग के लिए है, पूरा पार्किंग का अलग एरिया बनाया गया है, तो यहाँ से आप आराम से गाड़ी अंदर एंटर कराते हैं तो ये पूरा ओपन एरिया रहेगा, तो ये आपका पार्किंग एरिया रहेगा। ईशान कॉर्नर रहेगा आपका, जो नॉर्थ और पूर्व का कॉर्नर रहता है वो ईशान कॉर्नर रहता है। तो वास्तु के अकॉर्डिंग ये कॉर्नर अगर खुला है, ओपन है, तो बहुत ही सुख समृद्धि और धन धान्य देने वाला होता है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, लाखों रुपए लगाकर अगर आप अपना घर बनाने जा रहे हैं तो पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग नक्शा बनाकर ही घर बनाइए। ऐसे ही हर किसी नक्शे के अकॉर्डिंग घर मत बनाइए, इन फ्यूचर आपको काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बहुत बार आपने देखा होगा लोग नए घर में सेटल होते हैं, पुराना घर चाहे रेंट का ही हो मगर उसमें बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, और नए घर में सेटल होते ही उनके दिन बहुत बुरे दिन स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो वास्तु के अकॉर्डिंग नहीं होता है। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो किराए के घर में भी जाते हैं और वो वास्तु के अकॉर्डिंग घर होता है, चाहे वो एक ही रूम हो, और उनके इतने अच्छे दिन आते हैं कि उनके खुद के घर बन जाते हैं, काम धंधे अच्छे चलने लग जाते हैं। तो ये सारा वास्तु के ऊपर डिपेंड करता है। जो लोग वास्तु को समझते हैं वो इस चीज़ को डीपली समझ पाते हैं कि वास्तु का हमारे कितना प्रभाव पड़ता है दैनिक जीवन में, स्वास्थ्य पर और हमारी आमदनी के ऊपर। तो ये आपका पार्किंग एरिया हो गया, आराम से आपकी आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं, छोटी गाड़ी, कार, बाइक, स्कूटी कुछ भी है तो आप पार्क कर सकते हैं। ठीक है, पार्किंग की एक की तरफ से एक खिड़की हमने इस तरफ दीवार में नीचे की तरफ और दी है ताकि अच्छी रोशनी, और पूर्व की तरफ जितनी खिड़की दरवाजे होते हैं वो शुभ होते हैं, तो उस अकॉर्डिंग एक खिड़की रखी गई है। पार्किंग से घर के अंदर आने के लिए एक दरवाजा यहाँ पर दिया गया है, तो एक दरवाजा यहाँ लगेगा। उसके बाद में देखिए छोटा जो गेट लगेगा उस गेट से हम घर के अंदर आते हैं तो यहाँ पर ड्राइंग एरिया दिया गया है, यानी कि बैठक दी गई है। आराम से आपके सोफे वगैरह सेट हो जाएंगे, टीवी वगैरह आराम से इस रूम में सेट कर सकते हैं आप। दो खिड़कियां, एक आपकी पार्किंग की तरफ ओपन हो जाएगी, एक आपके बाहर की तरफ ओपन हो जाएगी। काफ़ी स्पेसफुल जगह रहेगी, आराम से आपकी बहुत सुंदर बैठक लगेगी, ड्राइंग एरिया बहुत प्यारा लगेगा। उसके बाद में एक गेट दरवाजे यहाँ लगेगा जो आपके आंगन में खुलेगा। आंगन में आते ही आपका पूरा ब्रह्मस्थान रहेगा। तीस बाई छत्तीस फीट का प्लाट है, तो ब्रह्मस्थान को वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंग ही आपको रखना है। घर आप बनाने जा रहे हैं, नक्शा आप बनाने जा रहे हैं, तो ब्रह्मस्थान का आपको विशेष ध्यान रखना है कि वास्तुशास्त्र के अनुसार ही आपको ब्रह्मस्थान छोड़ना है। ब्रह्मस्थान में कभी भी निर्माण कार्य ना कराएं, क्यों ब्रह्मस्थान और ईशान कॉर्नर जो वास्तु पुरुष होते हैं उनके मर्म स्थान होते हैं, यहाँ पर उनका सर होता है और यहाँ पर उनके मर्म स्थान है, तो कभी भी मर्म स्थान में आपको निर्माण नहीं करवाना चाहिए। अब देखिए इधर आप एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपका पूजा घर आ गया है। वास्तु के अकॉर्डिंग पूजा घर देना, एक खिड़की पीछे दे सकते हैं यहाँ पर, क्योंकि पूर्व दिशा में पूरी रोड है और बहुत शुभ आपका ये प्लॉट रहेगा। उत्तर और पूर्व का जो प्लॉट होता है वो बहुत शुभ होता है, तो उस अकॉर्डिंग ये दिया गया है। तो यहाँ पर आपका पूजा घर आ गया। पूजा घर के ठीक पास में आप एक छोटा स्टोर रूम दे सकते हैं, बहुत सुंदर लगेगा और एक्स्ट्रा कोई भी सामान है वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। स्टोर रूम से इधर एंटर करते ही यहाँ पर आपका अग्निकोण है, जैसा कि आपको लिखकर बताया गया है, ये आपका अग्निकोण रहेगा। तो अग्निकोण के अंदर यानी कि आप अगर प्लान बनाने जा रहे हैं तो अग्निकोण के अंदर ही आपको अपना रसोई घर देना है। रसोई घर कैसे बनाना है ये आपको बता देते हैं। सबसे पहले देखिए आपकी पूर्व की तरफ एक बड़ी खिड़की रह जाएगी जिससे रसोई का वेंटिलेशन बेस्ट होगा। यहाँ पर आपको गैस चूल्हा और वार्डरोब वगैरह यहाँ बना ले और वर्क करते समय घर की महिला का फेस पूर्व की तरफ रखें। पानी का सिंक वगैरह उत्तर की दीवार पर आप दे सकते हैं। किचन से आप बाहर आते हैं तो यहाँ पर आपका स्टोर रूम मिल ही गया, तो वो आपका काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। वर्क करते समय महिलाओं को इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा। एक्स्ट्रा अगर कोई भारी सामान रखना है या कोई भी एक्स्ट्रा सामान रखना है तो वो आप यहाँ पर रख सकते हैं या आपके दक्षिण पश्चिम में रख सकते हैं। अब आँगन से इधर आते हैं तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सीढ़ियाँ दी गई है, पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग दक्षिणावर्ती सीढ़ियाँ हैं। सीढ़ियों के ठीक पास में लेट बाथ दिए गए हैं, जिसका पीछे की तरफ हमारे अदर प्रॉपर्टी, इधर भी अदर प्रॉपर्टी है। तो लेट बाथ का वेंटिलेशन के लिए पीछे हमारे जाल छोड़ा गया है जो छत के ऊपर लगेगा, ओपन टू स्काई रहेगा, छत के ऊपर जाल लग जाएगा जिससे इसका वेंटिलेशन हो जाए। अपने लेट बाथ में विशेष ध्यान रखना है वेंटिलेशन का कि लेट बाथ के अंदर वेंटिलेशन फैन और वेंटिलेशन विंडो जरूर रखें ताकि इसका अच्छे से वेंटिलेशन हो सके। आँगन से इधर आप एंटर करते तो ठीक सामने एक छोटा रूम दिया गया है, बच्चों की स्टडी के लिए एक छोटा रूम दिया गया है। रूम की एक खिड़की आपके सीधी फ्रंट में आँगन में खुल रही है, पीछे की तरफ अदर प्रॉपर्टी है। आँगन से इधर एंटर करते हैं तो नैऋत्य कोण में एक रूम दिया गया जिसका वेंटिलेशन के लिए इस जो ओपन टू स्काई यहाँ पर जाल दिया गया, इसके अंदर ओपन स्पेस में इसकी भी खिड़की खुल जाएगी। नैऋत्य कोण में घर के बड़े बुजुर्गों को अपने माता पिता यानी घर के गृह स्वामी को निवास करना चाहिए ताकि उसका स्वास्थ्य उत्तम रहे, उसकी आमदनी में बरकत हो और काफ़ी समय तक उनका आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहे। और अगर आपके घर में कोई बीमार व्यक्ति भी है, अगर उसका नैऋत्य कोण के अंदर निवास है आपके माता पिता का या बीमार व्यक्ति का, तो उनके जल्दी स्वस्थ होने की संभावना रहती है। तो वास्तु के नियमानुसार अगर आप अपने घर का निर्माण करा रहे हैं, वास्तु के नियमानुसार अगर आप अपने घर को सेट कर रहे हैं तो वो उसके काफ़ी अच्छे परिणाम होते हैं। इसके अंदर कोई भी आपको अदर खर्चा नहीं होता है। आप जो घर बना रहे हैं वही घर बनेगा, वही आपके घर का जो जितना भी पैसा लगना है वही लगना है। बस आपका जो नक्शा बनना है, जो आपका घर का सिस्टम पूरा सेट होना है वो वास्तु के अकॉर्डिंग होना है। तो ये अगर कर कर आपको कोई लाभ मिल रहा है तो उसमें हर्ज क्या है लाभ उठाने में। तो ये आपका नैऋत्य कोण का रूम हो गया। नैऋत्य कोण के पास में बच्चों की स्टडी रूम हो गया। उसके इधर आप एंटर करते हैं तो एक कमरा और दिया गया जिसकी खिड़की आपके उत्तर की रोड की तरफ खुलेगी। तो आप समझ सकते हैं रूम का कितना अच्छा वेंटिलेशन रहेगा, रोशनी से भरा रहेगा रूम। और जब तक सूर्य उदय रहेगा आपके घर के अंदर रोशनी की बिल्कुल भी कमी नहीं रहेगी, क्योंकि इस हिसाब से खिड़की, दरवाजे और वेंटिलेशन पूरा प्लान के अंदर प्रोवाइड करवाया गया है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखा गया है कि आपका प्लान बेस्ट से बेस्ट हो।
तो ये आपका एक रूम और हो गया। तो टोटल आपके घर के अंदर कितने रूम हो गए आप देख पा रहे हैं, ये first room, second, third room और ये आपका ड्राइंग रूम। तो चार रूम हो गए इसके अंदर तीस बाई छत्तीस के प्लान के अंदर। ये आपका ड्राइंग एरिया है छोटा, और ये आपके दो रूम बड़े रूम हो गए, ये आपका छोटा स्टडी रूम हो गया है, और ये आपका कार पार्किंग के लिए, छोटी कार पार्किंग के लिए रूम हो गया है, और ये आपका पूजा घर है, स्टोर रूम और किचन हो गया है। तो घर के अंदर मूलभूत जो ज़रूरत होती है वो आपकी सारी इसके अंदर कंप्लीट की गई है और काफ़ी अच्छा प्लान आपके लिए रेडी किया गया। आई होप आपको ये प्लान बहुत अच्छा लगेगा। कमेंट करके आप ज़रूर बताएंगे कि आपको प्लान कैसा लगा। अगर आप वास्तुशास्त्र के अनुसार प्लान बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, वो पेड सर्विस रहती है। अगर आप नियरेस्ट अपने किसी भी अच्छे वास्तुशास्त्री से नक्शा बनवा रहे हैं तो आप उनसे भी सेवा ले सकते हैं, मगर अपना घर आप वास्तु के अकॉर्डिंग बनाइए ताकि आपको भविष्य में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो धन्यवाद दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। जय हिंद।